Hello everyone, welcome to Indian life in Saudi Arabia. Channel को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए by clicking on red colour subscribe button down to the video and also hit the bell icon to get all the notification of my latest videos. बहुत सारे लोगों के मन में ये क्वेश्चन होता है कि हम Dubai से कितना सोना ला सकते हैं। Dubai is one of the famous city in the world और ज़्यादातर इंडियंस Dubai जाना प्रेफर करते हैं। इसके कई सारे रीजंस हैं। कुछ लोग ब्यूटीफुल सिटी Dubai को देखने के लिए जाते हैं, घूमने फिरने के लिए जाते हैं, हॉलीडेज स्पेंड करने के लिए, तो कुछ लोग वहाँ पर जाते हैं जॉब करने के लिए, बिजनेस करने के लिए, सेटल होने के लिए, तो कुछ लोग वहाँ पर जाते हैं shopping के लिए, स्पेशली gold shopping. तो सबसे पहले हम जानेंगे कि Dubai में गोल्ड इतना फेमस क्यों है। Dubai को सिटी ऑफ गोल्ड भी कहा जाता है because it manages such a large amount of gold. यहाँ के गोल्ड ऑथेंटिक होते हैं, बढ़िया क्वालिटी के होते हैं, ढेरों इंटरनेशनल डिज़ाइंस ऑप्शंस प्रोवाइड करते हैं जिनमें कि काफ़ी बढ़िया शाइन और चमक होती है और ये कंपैरेटिवली इनएक्सपेंसिव होते हैं। यहाँ पर गोल्ड की ख़रीदारी करने पर हमें किसी भी तरीके का वैट या टैक्स पे करना नहीं होता है और प्लस मेकिंग चार्जेस भी यहाँ पर रिलेटिवली कम होता है। इन्हीं सारे रीजंस की वजह से लोग यहाँ पर ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं गोल्ड shopping करने के लिए। Dubai में गोल्ड की shopping करने से पहले आपको कुछ चीज़ों की जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि क्या आप Dubai से गोल्ड ख़रीद कर India la sakte हैं? क्या आप गोल्ड ज्वेलरी लाने के लिए एलिजिबल हैं? अगर हाँ, तो कितने वेट तक के गोल्ड को आप Dubai से India la sakte हैं? Dubai की गवर्नमेंट कितना गोल्ड लीगली ले जाने के लिए अलाउ करती है, या फिर इंडियन एयरपोर्ट पर आप कितना गोल्ड जो है बाहर की कंट्री से ला सकते हैं, कितना गोल्ड कस्टम फ्री होता है और कितना गोल्ड एक्सीड होने पर आपको custom duty पे करना होता है। इन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। First of all, we need to have clear information about two factors. First thing कि Dubai गवर्नमेंट एक्सपैट्रिएट्स को कितने quantity of gold Dubai airport से ले जाने के लिए लीगली अलाउ करती है, and the second thing, the amount of gold Indian government allows to bring to India at Indian airport. Dubai government maximum 10 kgs of gold per passenger allow करती है अपने साथ गोल्ड ले जाना Dubai एयरपोर्ट से, which includes the entire weight of the gold coins, bars and gold jewelries. So 10 kilograms तक के गोल्ड हम Dubai एयरपोर्ट से लीगली बाहर ला सकते हैं, जिसके ऊपर हमें कोई भी टैक्स या custom duty पे करने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन अगर गोल्ड कॉइन्स या बार्स का वेट एक किलोग्राम से ज़्यादा होता है तो हमें पे करना पड़ता है 36.65% का custom duty Dubai एयरपोर्ट पर। तो ये था Dubai एयरपोर्ट का रूल जिसमें कि Dubai गवर्नमेंट अलाउ करती है गोल्ड ले जाना किलोग्राम्स में।
लेकिन एज ए इंडियन हमें Dubai एयरपोर्ट के रूल्स से ज़्यादा ये जानने की ज़रूरत है कि इंडियन रूल्स क्या है, इंडियन एयरपोर्ट पर हमें कितना सोना लाने का अलाउंस है। तो चलिए अब देखते हैं कि इंडियन एयरपोर्ट पर क्या रूल्स हैं अगर हम बाहर की कंट्री से गोल्ड लाते हैं तो। India में मेल और फीमेल यानी कि लेडीज़ और जेंट्स को अलग-अलग क्वांटिटी ऑफ गोल्ड लाना अलाउड है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जेंट्स कितना गोल्ड ला सकते हैं India में। अगर कोई मेल पैसेंजर India के बाहर Dubai में या फिर किसी और कंट्री में एक साल या फिर उससे ज़्यादा तक रहकर आते हैं तो उन्हें अलाउड होता है 20 ग्राम्स तक के वेट का गोल्ड अपने साथ लाना, लेकिन इसका जो कॉस्ट है वो 50,000 रुपीज़ से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। वहीं जो कि फीमेल पैसेंजर्स हैं वो अपने साथ 40 ग्राम्स तक के गोल्ड ला सकती हैं, लेकिन अगेन उसका जो मैक्सिमम कॉस्ट है वो 1 लाख रुपीस से ज़्यादा तक का नहीं होना चाहिए। और ये सारे गोल्ड सिर्फ ज्वेलरी और ऑर्नामेंट्स के फॉर्म में ही होना चाहिए। गोल्ड कॉइन्स और बार्स India में लाना अलाउड नहीं है। अगर आप लाते हैं तो उसके ऊपर आपको पे करना पड़ेगा एक्स्ट्रा custom duty चार्जेस। यही सेम रूल चिल्ड्रंस यानी कि बच्चों पर भी इम्प्लीमेंट होता है। अगर मेल चाइल्ड है तो अपने साथ 20 ग्राम्स तक के गोल्ड ला सकते हैं, जो कि अगेन पचास हज़ार रुपये से उसकी कीमत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। वहीं अगर फीमेल चाइल्ड है तो वो अपने साथ 40 ग्राम्स तक के गोल्ड ला सकती है। अगेन उसका जो मैक्सिमम वर्थ है वो 1 लाख रुपए से ज़्यादा तक का नहीं होना चाहिए। इससे ज़्यादा क्वांटिटी के गोल्ड लाने पर इंडियन एयरपोर्ट पर कस्टम ऑफिसर्स को पे करना होता है 36% ऑफ custom duty tax. Unofficially आप गोल्ड ज्वेलरीज को पहन कर आ सकते हैं, लेकिन within a limit of socially acceptable amount without informing the customs about it. आप इन एक्सेस गोल्ड ज्वेलरीज को लगेज में ना रखकर पहन कर आ सकते हैं। ये गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग नहीं और थोड़ा सा रिस्की है, तो ये टोटली आपका कॉल होगा कि आप क्या करना चाहते हैं। तो अगली बार Dubai या फिर किसी और कंट्री से गोल्ड खरीदते वक्त सिर्फ यही मत सोचिए कि ये बढ़िया सेविंग है, इन्वेस्टमेंट है, इसे कम रेट में बाहर की कंट्री से ख़रीद कर India में ज़्यादा रेट में बेचकर प्रॉफिट कमाएंगे, बल्कि Indian government's rules and regulation और custom duty चार्जेस को ध्यान में रखकर अपनी shopping कीजिए। तो ये था video about how much gold you can carry from Dubai to India. I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने सारे रिलेटिव्स फ्रेंड्स में इसे शेयर कीजिए। सेफ रहें, हेल्दी रहें। Thank you so much for watching.